नमस्कार दोस्तों, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके सामने 4 अगस्त 2022 के दैनिक क्विज प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें इंडियन एक्सप्रेस समाचार पत्र से संबंधित प्रमुख आलेखों के आधार पर प्रारंभिक परीक्षा के प्रश्न आपको दिए जाएंगे। साथ साथ UPSC के द्वारा विगत वर्षों में प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हम अभ्यास के लिए आपको देंगे और अंत में आज के तथ्य की चर्चा करेंगे। आज के सत्र को प्रारंभ करने से पहले आप सभी अभ्यर्थियों के लिए दो महत्वपूर्ण सूचना है। साप्ताहिक समसामयिकी के रूप में हमारे Explained सत्र में कल रात्रि 8 बजे लाइव रूप में हम प्रवर्तन निदेशालय के छापों के संदर्भ में चर्चा करेंगे। Explained के इस सत्र में प्रवर्तन निदेशालय के अलग-अलग जो पक्ष हैं, उनके कार्य करने की स्थिति, उद्देश्य, उनके कार्य करने की सीमाएं क्या हैं, उनके संदर्भ में हम चर्चा करेंगे। कल रात्रि 8 बजे Explained के इस सत्र में भाग लें और प्रवर्तन निदेशालयों के छापों के संदर्भ में प्रमुख जानकारी प्राप्त करें। आप सभी अभ्यर्थियों के लिए दूसरी महत्वपूर्ण सूचना यह है कि BYJU'S Exam Prep IAS के द्वारा एक वर्कशॉप का आयोजन किया जा रहा है, जिसे 2021 की सिविल सेवा परीक्षा में प्रथम रैंक प्राप्तकर्ता Shruti Sharma के द्वारा संचालित किया जाएगा। यह workshop BYJU'S Exam Prep app पर संचालित किया जाएगा। इसे आगामी 6 अगस्त को शाम को 6 बजे संचालित किया जाएगा। आप सभी अभ्यर्थी इसमें भाग लें और सिविल सेवा परीक्षा में किस तरह से तैयारी की दिशा में आगे बढ़ना होता है, कौन सी गलतियां हैं जिन्हें करने से आपको बचना है, इन सभी बातों के संदर्भ में Shruti Sharma के द्वारा प्रमुख रूप से बताया जाएगा, क्योंकि उनके द्वारा सिविल सेवा परीक्षा में प्रथम रैंक प्राप्त की गई है, तो शायद इस प्रकार के तथ्यों को बताने के लिए वह सबसे योग्य व्यक्ति हैं। आप सभी इस वर्कशॉप में भाग लें और आगामी 2023 सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी की दिशा में एक सार्थक कदम बढ़ाएं। इसमें भाग लेने के लिए प्रक्रिया बहुत आसान है। आपको हमारे ऐप BYJU'S Exam Prep को डाउनलोड करना है और उसमें वर्कशॉप के संदर्भ में अपना रजिस्ट्रेशन पूरा करना है। इसके संदर्भ में रजिस्ट्रेशन का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया गया है। आप वहां से भी BYJU'S Exam Prep app को डाउनलोड करें और अपना रजिस्ट्रेशन करा के आगामी 6 अगस्त को आयोजित होने वाले शाम के 6 बजे के इस वर्कशॉप में जरूर भाग लें और 2023 की सिविल सेवा परीक्षा में अपने चयन को सुनिश्चित करें। आज के दैनिक क्विज को हम प्रारंभ करते हैं और पहला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में चर्चा में रही Hellfire R9X मिसाइल, जिसे निंजा बम के रूप में भी जाना जाता है, इसे किस देश द्वारा विकसित किया गया था? ध्यान रखिए, यह मिसाइल संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा विकसित की गई है, इसीलिए हमारा उत्तर है सी, संयुक्त राज्य अमेरिका। अगर हम हेलफायर मिसाइल की प्रमुख रूप से बात करें, जिसे निंजा बम के रूप में भी जाना जाता है, तो इसे लॉकहीड मार्टिन और नॉर्थ्रॉप ग्रुमन कंपनी के द्वारा विकसित किया गया है। इसके निंजा बम के अलावा अगर हम देखें तो दो अन्य वर्जन हैं, जिनको लॉन्गबे और रोमियो के नाम से भी जाना जाता है। हेलफायर मिसाइल का एक तरह से अगर हम पूरा नाम देखें तो heliborne laser fire and forget missile है। तो इस रूप में अगर हम देखें तो यह मिसाइल दागो और भूल जाने के सिद्धांत पर काम करती है। इस मिसाइल के संदर्भ में प्रमुख रूप से ध्यान रखें कि इसे बनाने का उद्देश्य यह था कि अपाचे ए एच सिक्सटी फोर जो अटैक हेलीकॉप्टर हैं उनके माध्यम से टैंकों को लक्षित करने के लिए यह मिसाइल अमेरिका में विकसित की गई।
लेकिन आगे चलकर अगर हम देखें तो ड्रोन के माध्यम से इसके उपयोग को बढ़ाया गया। 2017 में इसी निंजा मिसाइल का उपयोग करके सीरिया में अलकायदा के तात्कालिक नंबर दो नेता अबू खैर अल मसरी को एक तरह से मारा गया था। और हम देखें तो आगे चलकर सीरिया में अलग अलग जो भी लक्ष्य थे उनको भी अमेरिका में इसी मिसाइल के माध्यम से भेदा गया। 2020 में 2022 में अफगानिस्तान में तालिबान के ठिकानों के खिलाफ भी इसका उपयोग किया गया। वर्तमान में हेलफायर मिसाइल दोबारा इसलिए चर्चा में है क्योंकि अलकायदा के कुख्यात नेता ऐमान अल जवाहरी की हत्या अमेरिका के द्वारा इसी मिसाइल के माध्यम से अफगानिस्तान में बीते रविवार को की गई है। यहाँ पर माना यह जा रहा है कि लंबे समय से अल जवारी के बारे में एक तरह से रेकी की जा रही थी और अंतिम रूप में ऐमान अल जवारी जब अपने घर की बालकनी में थे तब इस मिसाइल के हमले के माध्यम से उनकी हत्या की गई। आप ध्यान रखें कि इस मिसाइल के संदर्भ में एक महत्वपूर्ण बात यह है कि मिसाइल का जो आगे का भाग है उसमें किसी तरह का वॉरहेड नहीं होता है, यानी किसी भी तरह का इसमें हथियार या गोला बारूद नहीं भरा होता है। प्रमुख रूप से माना यह जाता है कि इसमें ये जो छह ब्लेड लगे होते हैं, इस ब्लेड के माध्यम से प्रमुख रूप से जो भी एक व्यक्ति होता है उसको लक्षित किया जाता है। इस मिसाइल को ड्रोन के माध्यम से एक तरह से लॉन्च किया जाता है और उसके बाद ये आगे मूव करती है और लेजर गाइडेड होती है, जहां पर उसका टारगेट होता है वहीं पर ये हिट करती है। 2017 में अलकायदा के दूसरे नंबर के नेता की जो हत्या की गई थी इस मिसाइल के माध्यम से, तो वो जिस कार में ट्रेवल कर रहे थे उस पर यह मिसाइल एक तरह से गिरी और छत के ऊपरी भाग को इन ब्लेड के माध्यम से एक तरह से काटा गया और सीधे एक तरह से जो व्यक्ति उनके ऊपर हमला हुआ। तो माना जा रहा है कि इस तरह की मिसाइल का उपयोग करके जो कोलेट्रल डैमेज है, क्योंकि जब भी आप कोई बड़ी मिसाइल कहीं पर एक तरह से उपयोग करते हैं तो आसपास के क्षेत्रों में भी जान माल की हानि होती है, तो उससे बचाव करने के लिए इस तरह की जो हेलफायर मिसाइल है वो काफी मारक मानी जाती है, क्योंकि जहां पर आपको हमला करना है एक या दो व्यक्ति उन पर यह सीधे हमला कर सकते हैं और आसपास के क्षेत्रों पर बड़ा नुकसान भी नहीं होता है। वर्तमान में यह निंजा मिसाइल, जिसे हेलफायर मिसाइल का एक रूप कहा जाता है, वो चर्चा में इसीलिए है क्योंकि इसका उपयोग करके अलकायदा के कुख्यात आतंकवादी ऐमान अल जवारी की हत्या अमेरिका के द्वारा की गई है। आज का दूसरा प्रश्न हम देखते हैं, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त और सतर्कता आयुक्तों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा एक समिति की सिफारिश पर की जाएगी जिसमें निम्नलिखित शामिल होंगे। जब हम केंद्रीय सतर्कता आयोग की बात करते हैं तो उसमें एक चीफ विजिलेंस कमिश्नर यानी केंद्रीय सतर्कता आयुक्त होते हैं, उसी के साथ साथ इनमें दो सतर्कता आयुक्त यानी विजिलेंस कमिश्नर होते हैं। तो तीन सदस्यीय हमारा भारत में सतर्कता आयोग एक तरह से कार्य करता है। इन तीनों सदस्यों की नियुक्ति के संदर्भ में जो सिफारिश है वो राष्ट्रपति को दी जाती है एक समिति के द्वारा। और जब हम इस समिति की बात करते हैं तो इसमें देश के प्रधानमंत्री, देश के गृह मंत्री और लोकसभा में जो विपक्ष के नेता होते हैं वो इसमें सदस्य होते हैं। तो तीन सदस्यीय समिति की सिफारिश के आधार पर राष्ट्रपति केंद्रीय सतर्कता आयुक्त, और दो अन्य सतर्कता आयुक्तों की नियुक्ति करते हैं। इस आधार पर हमारे विकल्प सही हैं एक, दो और पांच, यानी उत्तर हमारा सी, केवल एक, दो और पांच सत्य हैं। यहाँ पर यह प्रश्न हमने आपसे इसलिए पूछा है क्योंकि सुरेश पटेल को भारत का नया मुख्य सतर्कता आयुक्त बनाया गया है। इसी के साथ साथ अगर हम देखें तो अरविंद कुमार और प्रवीण कुमार श्रीवास्तव, इन दोनों को सतर्कता आयुक्त के रूप में शपथ दिलाई गई है। अगले दो प्रश्नों को अगर हम देखें तो यह हैदराबाद के संदर्भ में प्रमुख रूप से है। तो यहाँ पर दोनों प्रश्न तीसरे और चौथे की चर्चा करने से पहले हम हैदराबाद के संदर्भ में कुछ बातों को देख लेते हैं। बीती इकतीस जुलाई को अगर हम देखें तो इस्लामिक हिजरी कैलेंडर के अनुसार हैदराबाद के 444 वर्ष स्थापना के हो चुके हैं। जब हम हैदराबाद की बात करते हैं तो इसकी स्थापना मोहम्मद कुली कुतुब शाह के द्वारा की गई थी। जब हम कुतुब शाही वंश की बात करते हैं तो 512 से सोलह ईस्वी के बीच में उत्तरी दक्कन का जो पठारी भाग है, प्रमुख रूप से हम तेलंगाना का क्षेत्र कह सकते हैं, वहां पर जो गोलकुंडा सल्तनत है वहां पर कुतुब शाही वंश प्रमुख रूप से शासन करता था। हम ध्यान रखें कि बहमनी सल्तनत की समाप्ति के बाद, उसके पतन के बाद कुतुब शाही वंश प्रमुख रूप से अस्तित्व में आया, जिसकी स्थापना 1512 में सुल्तान कुली कुतुबुल मुल्क के द्वारा की गई थी। सोलह में इसी वंश के जो सातवें शासक थे सुल्तान अबुल हसन कुतुब शाह के शासनकाल के दौरान यह राजवंश एक तरह से समाप्त हो गया। कारण, तात्कालिक मुगल सम्राट औरंगजेब ने दौलताबाद में इनको एक तरह से पूरे जीवन के लिए गिरफ्तार करके कैद कर दिया था और इस रूप में अगर हम देखें तो गोलकुंडा जो साम्राज्य था उसको मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया। हैदराबाद के संदर्भ में हम ध्यान रखें उन्नीस सौ सैंतालीस में देश की आजादी के बाद रियासतों के विलय की स्थितियां तेजी से आगे बढ़ी, उसमें हैदराबाद एक तरह से शामिल नहीं हो रहा था और आगे चलकर 1948 में एक पुलिस कार्रवाई के माध्यम से, जिसे हम ऑपरेशन पोलो के नाम से जानते हैं, हैदराबाद का भारतीय राज्य में विलय किया गया। ऑपरेशन पोलो जो 1948 में संचालित किया गया, उसके बाद की स्थितियों में जो भी हिंसा की स्थितियां हुई उसके संदर्भ में प्रमुख रूप से रिपोर्ट देने के लिए उस समय के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा सुंदरलाल कमेटी का गठन किया गया था। उनकी जो रिपोर्ट आई थी उसमें यह कहा गया था कि ऑपरेशन पोलो के प्रारंभिक स्थिति में और बाद की स्थितियों में जो भी एक तरह से जान माल की हानि हुई उसके संदर्भ में रिपोर्ट में विस्तृत रूप में बताया गया, लेकिन इसकी रिपोर्ट को बहुत ज्यादा सार्वजनिक नहीं किया गया। वर्तमान में इसके जो कुछ अंश हैं वो जगह-जगह प्रकाशित हो रहे हैं, लेकिन सुंदरलाल कमेटी की जो रिपोर्ट है उस समय की तात्कालिक सरकार के द्वारा सार्वजनिक रूप से जारी नहीं की गई। तो यह हैदराबाद से संबंधित जो भी एक तरह से 1948 में ऑपरेशन पोलो के बाद की घटनाएं हैं उनसे प्रमुख रूप से संबंधित है। अगर हम सुंदरलाल कमेटी की बात करें, हमने अभी जो चर्चा करी उसके आधार पर तीसरा और चौथा प्रश्न हम देखते हैं। तीसरा प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सुल्तान कुली कुतुबुल मुल्क ने हैदराबाद शहर की स्थापना की थी। अभी हमने चर्चा किया हैदराबाद शहर की स्थापना मोहम्मद कुली कुतुब शाह के द्वारा की गई थी, न कि कुली कुतुबुल मुल्क, जिन्होंने एक तरह से प्रमुख रूप से कुतुब शाही वंश की स्थापना की थी। इस आधार पर पहला कथन गलत हो जाता है। दूसरा कथन, कुतुब शाही राजवंश का अंत तब हुआ जब मुगल सम्राट औरंगज़ेब ने सुल्तान अबुल हसन कुतुब शाह को गिरफ़्तार कर उसे आजीवन जेल में डाल दिया। तो यहाँ पर दूसरा कथन अगर हम देखें तो सत्य है, पहला गलत। आप ध्यान रखें, हमें यह बताना है कि उपयुक्त कथनों में से कौन सा गलत है। तो यहाँ पर पहला कथन गलत है, दूसरा सत्य है, इसीलिए हमारा उत्तर हो जाता है ए, केवल एक असत्य है। चौथा प्रश्न हम देखते हैं, जवाहरलाल नेहरू द्वारा नियुक्त सुंदरलाल समिति का संबंध निम्न में से किससे है? अभी हमने एक तरह से चर्चा किया, हैदराबाद का 1948 में ऑपरेशन पोलो के माध्यम से जो विलय किया गया उसके संदर्भ में प्रमुख रूप से यह समिति गठित की गई थी, यानी हमारा उत्तर है ए, हैदराबाद विलय। पांचवा प्रश्न हम देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा देश खनिज सुरक्षा साझेदारी मिनरल सिक्योरिटी पार्टनरशिप का हिस्सा है? इस प्रश्न के उत्तर की चर्चा से पहले हम खनिज सुरक्षा साझेदारी यानी मिनरल सिक्योरिटी पार्टनरशिप उसके संदर्भ में चर्चा करेंगे। अगर हम खनिज सुरक्षा भागीदारी की प्रमुख रूप से बात करें तो जून 2022 में कनाडा के टोरंटो में खनन के संदर्भ में एक जो बड़ा कन्वेंशन आयोजित किया गया था वहीं पर इसकी घोषणा की गई थी। जून 2022 में इस खनिज सुरक्षा भागीदारी की जो घोषणा की गई थी उसका उद्देश्य यह है कि पृथ्वी में पाए जाने वाले प्रमुख रूप से जो दुर्लभ तत्व हैं, जिनको हम रेयर अर्थ एलिमेंट कहते हैं, उनके लिए किस तरह से स्थितियों को सभी देशों के लिए आसान किया जाए। क्योंकि जब हम रेयर अर्थ एलिमेंट की बात करते हैं तो प्रमुख रूप से चीन इसके सबसे बड़े उत्पादक देशों में है, तो चीन के माध्यम से सप्लाई कभी भी एक तरह से बाधित हो सकती है। तो पश्चिमी देशों के द्वारा इस तरह के जो दुर्लभ तत्व हैं उनकी स्थिति अपने आप मजबूत करने का प्रयास किया गया है इस भागीदारी के माध्यम से। पृथ्वी में अगर हम देखें तो सत्रह अलग अलग दुर्लभ तत्व या रेयर अर्थ एलिमेंट होते हैं। इनमें कुछ को हम हल्के रेयर अर्थ एलिमेंट कहते हैं, यानी लाइट होते हैं, कुछ भारी या हैवी होते हैं। तो लाइट और हैवी दो तरह के रेयर अर्थ एलिमेंट यहाँ पर वर्गीकृत किए जाते हैं कुल सत्रह में से। भारत में अगर हम देखें तो जो भी एक तरह से इस तरह के दुर्लभ तत्व हैं उनमें lanthanum, cerium, neodymium, praseodymium, samarium ये एक तरह से मिलते हैं। लेकिन जब हम डिस्प्रोसियम, टैरबियम, यूरोपियम की बात करते हैं तो यह एक तरह से भारी आपके दुर्लभ तत्व हैं और ये प्रमुख रूप से आप देखें भारत में उतनी बड़ी मात्रा में एक तरह से उपस्थित नहीं है कि इनका खनन करके प्राप्त किया जा सके। और इसी प्रकार के जो भारी रेयर अर्थ एलिमेंट होते हैं उनके लिए हम चीन पर एक तरह से निर्भर हो जाते हैं, और भारत ही नहीं वैश्विक स्तर पर, क्योंकि विश्व में इस तरह के भारी रेयर अर्थ एलिमेंट जो हैं उनका लगभग सत्तर प्रतिशत जो उत्पादन है वो केवल चीन करता है। तो चीन पर निर्भरता को कम करने के लिए अमेरिका के नेतृत्व में यह भागीदारी एक तरह से शुरू की गई है, जिसकी घोषणा कहां पर की गई? टोरंटो में। खनिज सुरक्षा भागीदारी की अगर हम बात करें तो प्रमुख साझेदार इसमें देश हैं Australia, Canada, Finland, France, Germany, Japan, दक्षिण कोरिया, स्वीडन, यूनाइटेड किंगडम और साथ साथ संयुक्त राज्य अमेरिका और यूरोपीय संघ, यानी 10 देश और एक यूरोपीय संघ के रूप में समूह, तो 11 का एक तरह से ये समूह है जो रेयर अर्थ एलिमेंट के संदर्भ में स्थितियों को एक तरह से आसान करेगा और इसकी जो आपूर्ति है उस श्रृंखला को वैश्विक स्तर पर मजबूत करेगा और चीन का यहाँ पर जो पूर्ण रूप में प्रभाव है या एकाधिकार है उसको तोड़ने का ये प्रयास करेगा। प्रमुख रूप से भारत इसमें एक तरह से चिंता की स्थिति में है, क्योंकि ये जो भागीदारी है इसमें भारत को शामिल नहीं किया गया है। और अगर हम इलेक्ट्रिक वाहन की बात करते हैं या प्रमुख रूप से अगर हम बात करते हैं सौर ऊर्जा के लिए, तो अलग-अलग प्रकार के ये जो रेयर अर्थ एलिमेंट हैं वो काफी आवश्यक हो जाते हैं। तो भारत के लिए चिंता की स्थिति है कि इस भागीदारी में भारत को शामिल नहीं किया गया है और भारत इस तरह के प्रयास एक तरह से देख रहा है कि कैसे इस भागीदारी में भारत भी शामिल हो, क्योंकि भारत चीन पर इस तरह के तत्वों को लेकर निर्भरता नहीं बना सकता है, क्योंकि भारत और चीन के बीच में जो एक तरह से सामरिक स्थिति है वो बहुत बेहतर नहीं है। इसी आधार पर अपने हम प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न में हमें यह बताना है कि खनिज सुरक्षा साझेदारी में यानी मिनरल्स सिक्योरिटी पार्टनरशिप, इसमें निम्न हमारे पास जो सात विकल्प हैं उसमें से कौन-कौन से देश शामिल हैं। पहला ऑस्ट्रेलिया इसमें शामिल है, भारत शामिल नहीं है, जापान शामिल है, न्यूजीलैंड शामिल नहीं है, स्वीडन शामिल है, यूनाइटेड किंगडम शामिल है, यूएसए शामिल है। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो दो और चार शामिल नहीं है। इस समूह में आप देखें भारत नहीं है और दो आप देखें जहां जहां उसको अगर आप हटा देते हैं तो अपने आप आपको उत्तर मिल जाता है सी, यानी एक तीन पाँच छह सात। इस आधार पर हमारा उत्तर है सी, केवल एक तीन पाँच छह और सात। दैनिक क्विज के दूसरे भाग में UPSC के द्वारा विगत वर्षों में प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हम आपको अभ्यास के लिए देते हैं। आज हमने 2022 में पूछा गया प्रश्न आपको दिया है। प्रश्न को हम देखते हैं, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कभी-कभी चर्चा में उल्लिखित सेंकाकू द्वीप विवाद को सर्वोत्तम रूप से प्रतिबिंबित करता है। यहाँ पर आप ध्यान रखें, सेंकाकू द्वीप प्रमुख रूप से पूर्वी चीन सागर के भाग में एक तरह से स्थित है। इसकी अगर एक तरह से लोकेशन देखें तो यह ताइवान के एक तरह से उत्तर पूर्वी भाग में है और जापान का जो ओकिनावा द्वीप है उसके पश्चिमी भाग में स्थित है और चीन का एक तरह से पूर्वी भाग है। अगर हम सेंकाकू द्वीप की बात करें, प्रमुख रूप से जब हम चीन की बात करते हैं तो यहाँ पर इसे दियाओ द्वीप के नाम से जाना जाता है। तो इस आधार पर अगर हम देखें तो चीन और जापान के बीच में सेंकाकू द्वीप पर जो अधिकार को लेकर विवाद की स्थिति लगातार बनी रहती है। इस रूप में हमारा उत्तर है बी, चीन और जापान के बीच पूर्वी चीन सागर में इन द्वीपों के विषय में समुद्री विवाद होता रहता है। दैनिक क्विज के अंतिम भाग में हम आज के तथ्य की चर्चा करेंगे। आज के तथ्य में हम राष्ट्रीय डोपिंग रोधी विधेयक के संदर्भ में चर्चा करेंगे, जिसे लोकसभा राज्यसभा दोनों में एक तरह से पारित किया गया है। इसके आधार पर किस तरह से परिवर्तन होंगे भारत में, वहां पर अलग-अलग जो पक्ष हैं उनको हम देखेंगे। अगर हम डोपिंग की बात करें तो अलग-अलग जो भी खेल स्पर्धाएं होती हैं वहां पर खेल में अपनी परफॉर्मेंस को, अपनी स्थिति को या अपने कार्य करने की स्थिति को मजबूत करने के लिए, बेहतर प्रदर्शन करने के लिए अलग-अलग प्रकार के जो ड्रग हैं वो लिए जाते हैं। और ये स्थिति रोकने के लिए जब भी किसी भी तरह की खेल प्रतिस्पर्धा होती है या खेल प्रतिस्पर्धा के समाप्ति के बाद की स्थितियों में खिलाड़ियों के डोप टेस्ट किए जाते हैं, जिस आधार पर यह एक तरह से सिद्ध हो पाए कि बिना किसी भी तरह की दवा या अन्य प्रकार के जो भी उत्प्रेरक होते हैं उनका उपयोग करके आप कोई मेडल प्राप्त करें या कहीं पर भी किसी भी तरह से कोई प्रतियोगिता जीतें, तो डोपिंग की जो स्थितियां हैं वो वैश्विक स्तर पर एक तरह से स्वीकार्य हैं। भारत में अगर हम देखें तो यह प्रक्रिया राष्ट्रीय डोपिंग रोधी agency, national anti doping agency प्रमुख रूप से संचालित करती है। लोकसभा और राज्यसभा में राष्ट्रीय डोपिंग रोधी विधेयक पारित किया गया है। इस विधेयक के उद्देश्य प्रमुख रूप से ये हैं कि अगर हम नाडा की बात करें, यानी राष्ट्रीय डोपिंग रोधी agency, national anti doping agency, इसको एक वैधानिक दर्जा दे दिया गया है और इस आधार पर राष्ट्रीय डोप परीक्षण जो प्रयोगशाला है या अन्य प्रकार की जो भी परीक्षण प्रयोगशालाएं हैं उनके संचालन के लिए नाडा के पास अब वैधानिक एक ढांचा आ गया है। यानी संसद के पारित एक कानून के माध्यम से नाडा को अधिकार दे दिए गए हैं कि अलग अलग डोपिंग के परीक्षण करने की जो प्रयोगशालाएं हैं उनको वो संचालित करें। इस आधार पर अगर भारत में खेल में डोपिंग की बात करें तो उन गतिविधियों को रोकने के लिए स्थितियां मजबूत हो गई हैं, क्योंकि सरकार अब एक राष्ट्रीय डोपिंग रोधी बोर्ड का भी निर्माण करेगी इस विधेयक के पारित होने के बाद। सरकार के द्वारा इस बोर्ड के माध्यम से प्रमुख रूप से कोशिश यह है कि डोपिंग रोधी नियमों पर सरकार को यह सिफारिश करेगा और डोपिंग रोधी जो अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबद्धताएं हैं उनका अनुपालन करने के लिए प्रमुख रूप से राष्ट्रीय डोपिंग रोधी बोर्ड के द्वारा कार्य किया जाएगा, जिसकी स्थापना इस नए पारित विधेयक के माध्यम से की जाएगी। हम ध्यान रखें, नाडा के द्वारा जांच, डोपिंग रोधी नियमों के उल्लंघन के लिए प्रतिबंध लगाने, अपनाई जाने वाली अनुशासनात्मक प्रक्रियाएं और निरीक्षण, नमूना संग्रह और साझा करने और सूचना के मुक्त प्रवाह की जो स्थितियां हैं उनके बारे में सारी शक्तियां दी जा रही हैं। यानी भारत में कोई सैंपल इकट्ठा करना, सैंपल भारत में परीक्षण करना या किसी विदेशी प्रयोगशाला में भेजना, वो सारी जो वैधानिक शक्तियां हैं वो अब नाडा को इस विधेयक के पारित होने के बाद मिल गई हैं। इस विधेयक के पारित होने के बाद नाडा को ये जो वैधानिक दर्जा दिया गया है इससे किस प्रकार से लाभ की स्थितियां बनेंगी, तो यहाँ पर आप देखें कि सभी खिलाड़ियों के एक तरह से जो अधिकार है उनकी रक्षा करने की स्थितियां बनेंगी। एथलीट को अगर हम देखें तो समयबद्ध तरीके से न्याय एक तरह से प्राप्त हो पाएगा। मान लीजिए कोई एथलीट डोप टेस्ट में फंसा हुआ है तो कानूनी रूप से वैधानिक रूप में जो भी उस पर प्रतिबंध की अवधि है वो लगाकर उसे दोबारा एक तरह से खेल स्पर्धाओं में भाग लेने की स्थिति बनाई जा सकेगी। इससे अलग अलग एथलीट के जो कैरियर है उनको भी फायदा होगा। खेल में डोपिंग से लड़ने की जो एजेंसियां हैं उनमें सहयोग बढ़ेगा, क्योंकि नाडा को अब एक तरह से भारत में एक वैधानिक दर्जा दे दिया गया है। इसी के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेलों में स्वच्छता बनी रहे और किसी भी तरह के ड्रग या अन्य प्रकार के कोई भी साधन उपयोग ना हो गलत तरीके से, इसमें भारत की प्रतिबद्धताएं बढ़ जाएंगी। कारण नाडा को यहाँ पर एक वैधानिक दर्जा दिया गया है।
डोपिंग रोधी जो निर्णय है वो एक तरह से स्वतंत्र तंत्र के रूप में स्थापित कर दिया गया है, क्योंकि इसको वैधानिक ढांचा एक कानून से दिया गया है। उस कानून के माध्यम से अब नाडा या अन्य प्रकार की जो प्रक्रियाएं हैं वो संचालित होंगी। तो अप्रत्यक्ष तौर पर आप देखें तो सीधे सरकार के जो हस्तक्षेप है वो अब एक तरह से नहीं होंगे। इसी के साथ साथ अगर भारत में डोपिंग तंत्र मजबूत होता है और विश्वसनीय होता है तो डोपिंग के लिए भारत में जो प्रक्रियाएं हैं, जो परीक्षण एक तरह से किए जाते हैं, जो प्रयोगशालाएं हैं, उनकी संख्या बढ़ेगी, क्योंकि हम वैश्विक स्तर पर इस तरह के डोप करने के लिए एक तंत्र दे सकते हैं। और अगर ऐसा होगा तो प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप में रोजगार की स्थितियां इस डोपिंग के तंत्र के माध्यम से भारत में बढ़ेंगी। साथ साथ डोपिंग को रोकने के संबंध में जो भी अकादमिक अनुसंधान होता है, विज्ञान और विनिर्माण के जो अवसर है वो भी पैदा होंगे, क्योंकि अगर आप प्रयोगशालाएं निर्मित करेंगे या अनुसंधान के माध्यम से ये पता लगाएंगे कौन से ड्रग किसी एथलीट को ज़्यादा शक्ति देते हैं, तो इस तरह के अनुसंधान की प्रक्रियाएं बढ़ेंगी, तो ये भी एक तरह से देश की अर्थव्यवस्था में सकारात्मक रूप में योगदान करेगा। साथ साथ अंतिम रूप में अगर हम देखें तो भारत में खेलों के लिए जो पोषक तत्व हैं, जो एक तरह से किसी भी एथलीट के डोज में या खुराक में होने चाहिए, उनके संदर्भ में जो निर्णय की स्थिति है उसमें मानक स्थापित हो पाएंगे। यानी कोई भी रसायन है कितनी मात्रा में एथलीट को दिया जा सकता है, उससे ज्यादा होगा तो वो एक तरह से मानक का उल्लंघन है। तो मानक निर्धारण की जो प्रक्रियाएं हैं वो एक वैधानिक संस्था के माध्यम से ज्यादा वैध तरीके से हो सकती हैं। तो इस रूप में इस विधेयक के पारित होने से भारत में डोपिंग रोधी जो तंत्र है वो ज्यादा मजबूत होगा और अंतर्राष्ट्रीय मानक के अनुकूल बनेगा। यह हमारा 4 अगस्त 2022 का दैनिक क्विज है। BYJU'S Exam Prep IAS Hindi को आप सभी अभ्यर्थी बहुत अधिक पसंद कर रहे हैं। अधिक से अधिक संख्या में लाइक करें, शेयर करें और हमारी इस पहल के संदर्भ में अपने कमेंट करें। यही हमारे लिए आपका सबसे बड़ा प्रोत्साहन है। और अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel BYJU'S Exam Prep IAS को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आज ही इसे सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।